Hello everyone, welcome to easy engineering classes. Friends, इस वीडियो में हम देखेंगे परफेक्ट सिक्योरिटी क्या होती है, उसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं और एग्जांपल। सो Information Security के अंदर ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, चाहे इंटरव्यू हो, चाहे वाइवा हो, चाहे आपके सेमेस्टर एग्जाम्स हो, कि परफेक्ट सिक्योरिटी आखिरकार है क्या, परफेक्ट सिक्योरिटी, और कैसे इसको हम अचीव कर सकते हैं। So what is a perfect security? अब परफेक्ट सिक्योरिटी की डेफिनेशन क्या है, परफेक्ट सिक्योरिटी है क्या? So basically it means that the cipher text conveys no information about the content of the plain text. Perfect security ये है कि अगर आपको कोई साइफर टेक्स्ट मिला तो आप उससे प्लेन टेक्स्ट ना पता कर पाओ, that is perfect security. अब इसमें यह है कि चाहे कितना भी साइफर टेक्स्ट आपको अवेलेबल हो, चाहे N number of cipher text आपको अवेलेबल हो, तब भी आपको प्लेन टेक्स्ट के बारे में या उसकी की के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिलनी चाहिए। That is perfect security. ठीक है, अब इसमें एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर मैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन से भी बात करूं तो probability distribution of the possible plain text is independent of the cipher text. मतलब बेसिकली अगर हम बात करें तो प्लेन टेक्स्ट और साइफर टेक्स्ट के रिलेशन का कुछ आइडिया ही नहीं लगना चाहिए। ठीक है, अगर ये रिलेशन है तो इस रिलेशन का कोई आइडिया ही नहीं लगना चाहिए। That is perfect security. अब क्या प्रॉपर्टीज़ होती है, देखो परफेक्ट सिक्योरिटी की सबसे पहली प्रॉपर्टी तो बहुत सिंपल है, that for a cipher text if given choice of two plain text, मतलब अगर एक साइफर टेक्स्ट है और उसमें आपको दो चॉइसेस दे रखी हैं प्लेन टेक्स्ट की, कि या तो देखो पी वन हो सकता है या फिर पी टू हो सकता है, तो आप ये ना बता पाओ, ये इम्पॉसिबल होना चाहिए कि कौन सा एक्चुअल में रियल प्लेन टेक्स्ट है। Okay, so if there is a choice out of which one is a real plain text, then it should be impossible to find the real plain text. एक तो परफेक्ट सिक्योरिटी की प्रॉपर्टी ये होती है। सेकंड, तो there is a key that encrypts every possible plain text to every possible cipher text. एक ऐसी की आपके पास होनी चाहिए जो हर पॉसिबल प्लेन टेक्स्ट को हर पॉसिबल साइफर टेक्स्ट के अंदर इनक्रिप्ट कर दे। अगर ऐसा कोई सिचुएशन है आपके पास, तब हम कह सकते हैं कि हमारा जो साइफर है वो परफेक्टली सिक्योर साइफर है। एक एग्जांपल है इसका वन टाइम पैड, जिसको हम बोलते हैं ओ टी पी भी। O T P is a perfectly secure cipher example, it can not be broken with crypt analysis. अब है क्या, it requires the use of one time pre shared key. ठीक है, या तो सेम साइज की होगी मैसेज की या फिर उससे बड़ी होगी। ठीक है, मतलब कि एक, एक वन टाइम प्री शेयर्ड की पहले से ही डिसाइडेड कोई एक की है उसका यूज़ करती है।
और वो कितनी बड़ी होगी की, वो की भी इतनी बड़ी होगी जितना कि आपका प्लेन टेक्स्ट बड़ा है या उससे बड़ी होगी, ठीक है। तो अब इसमें प्रॉब्लम देखो क्या है कि अगर आपके पास हर बार एक नया साइफर टेक्स्ट आपको मिल रहा है, हर बार एक नया साइफर टेक्स्ट आपको मिल रहा है, तो ये आप मान के चलो कि हर बार उसको जनरेट करने के लिए जो की यूज़ हुई है वो भी डिफरेंट यूज़ हुई है, तो आप किसी भी तरह से रिलेशन फाइंड आउट नहीं कर सकते। अब होता कैसे, सिंपल सा एग्जांपल है, इसमें हम क्या करते हैं, plain text of one time secret key या वन टाइम पैड जो जनरेट होता है उसका एक्सॉर करते हैं। जैसे कि अगर सपोज प्लेन टेक्स्ट था ये की मेरे पास जनरेट हुई थी ये, तो क्या करेंगे हम इसका साइफर टेक्स्ट एक्सॉर करेंगे, वो आपका साइफर टेक्स्ट होगा। तो एक्सॉर में क्या होता है, अगर सेम है आपके दोनों बिट्स तो ज़ीरो है, अगर अपोजिट है तो वन। तो वन वन से क्या हुआ ज़ीरो, ज़ीरो वन से क्या हुआ वन, वन ज़ीरो से क्या हुआ वन, ज़ीरो ज़ीरो से ज़ीरो एंड सो ऑन। तो ये जो आपका साइफर टेक्स्ट बना ये रिसीवर को भेज दिया जाएगा। अब यहाँ पे आपका सेम प्रोसेस एप्लीकेबल होगा कि जो वन टाइम सीक्रेट की है, अब देखो यहाँ पे क्या था, आ, यहाँ पे हमने लिखा था प्री शेयर्ड, मतलब कि ये वाली जो वन टाइम की है ये सेंडर और रिसीवर दोनों के पास है, पहले से ही शेयर्ड है दोनों के पास। तो रिसीवर साइड पे भी क्या होगा, सेम की का यूज़ करके जो साइफर टेक्स्ट जनरेट हुआ है उसको एक्सॉर कर दिया जाएगा, तो आपका प्लेन टेक्स्ट यहाँ पे मिल जाएगा। आप इसको करके देख सकते हैं, आपको सेम ये मिलेगा जो प्लेन टेक्स्ट आपने भेजा था। अब इसमें प्रॉब्लम यही है, प्रॉब्लम क्या है कि हर बार एक नई की जनरेट होती है। ऐसा नहीं कि आपने कोई एक की चूज़ कर ली, अब आप उससे मैसेज बाबा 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 जनरेट कर रहे हो, हर बार एक नई की जनरेट होती है, तो जो रिलेशन है वो फाइंड आउट करना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए इसको हम बोलते हैं परफेक्टली सिक्योर साइफर का example. So this is all for this particular video. Thank you for watching the video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए and don't forget to subscribe the channel and press the bell icon to receive more such videos updates. Thank you.